बॉलीवुड इंडस्ट्री के जाने माने अभिनेता सतीश शाह अपनी ज़बरदस्त एक्टिंग को लेकर जाने जाते हैं। उन्होंने अपने कैरियर में कई सुपरहिट फिल्में दी हैं। एक्टर ने अपनी अदाकारी और कॉमिक टाइमिंग से हमेशा फैंस का दिल जीता है। हाल ही में अभिनेता सतीश शाह ने पुरानी बातों को याद करते हुए हाल ही में शाहरुख खान से जुड़ा एक किस्सा सुनाया। फिल्म मैं हूं ना में सतीश शाह ने शाहरुख खान के साथ काम किया था। इस फिल्म में सतीश शाह ने कॉलेज के प्रोफेसर का किरदार निभाया था, जिन्हें बात करने के दौरान थूकने की आदत थी। इस किरदार को निभाना सतीश के लिए काफ़ी मुश्किल था। हर डायलॉग को बोलने से पहले थूकना इतना आसान भी नहीं था। उनके इस एक्ट को देखने के बाद लोगों ने उन्हें थूकने वाला कोबरा तक कहना शुरू कर दिया था। एक एक सीन के लिए सतीश शाह को काफ़ी टेक्स लेने पड़ते थे। हालाँकि इसके पीछे एक वजह शाहरुख खान भी थे। दरअसल शाह ने बताया कि वो स्पीटिंग शॉट शुरू करने से पहले काफ़ी प्रैक्टिस किया करते थे, लेकिन शाहरुख हमेशा बीच में हंसकर उनका शॉट खराब कर दिया करते थे। हाल ही में अपने एक इंटरव्यू के दौरान सतीश शाह ने बताया कि वो हर शॉट के शुरू होने से पहले पानी पिया करते थे। पानी को वो अपने मुंह के चारों ओर रखते थे ताकि जैसे ही वो कोई शब्द बोले पानी स्प्रे की तरह बाहर आता रहे। सतीश शाह के मुताबिक जब उन्हें शाहरुख को डांटने वाला सीन करना था तो शाहरुख ने उन्हें काफ़ी परेशान किया। उनका कहना था कि वो काफ़ी मेहनत करते थे, लेकिन शाहरुख हंसकर उस सीन को ख़राब कर देते थे। एक्टर बातचीत को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, शाहरुख की हंसी के बाद उन्हें बार बार रिटेक लेना पड़ता था और सिर्फ उस एक सीन के लिए उन्होंने आठ रिटेक लिए थे। सेट पर सभी के चेहरे पर हंसी रहती थी, जिसके चलते उन्हें उस एक्ट को करने में काफ़ी परेशानी हुई। शाह ने आगे बताया कि आठवें शॉट के बाद शाहरुख हंस पड़े, लेकिन इस शॉट को इंसर्ट शॉट के साथ ठीक कर दिया गया था। बता दें, इस फिल्म के लिए शाह को दो किरदार ऑफर किए गए थे, एक प्रिंसिपल का और दूसरा थूकने वाला प्रोफेसर का।